हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका आप ही के YouTube channel Stock Market Updates में। जो भी साथी हमारे इस चैनल पर फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हैं वो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि हमारी हर वीडियो को अपडेट आप तक पहुंच सके। दोस्तों, कुछ साथियों के पास जो वीडियोस हैं उनका अपडेट नहीं पहुंच पाता है, तो आप चैनल पर विजिट करके वीडियो देख सकते हैं। आज भी एक काफ़ी इंपॉर्टेंट वीडियो अपलोड हो चुकी है। तो चलिए दोस्तों, इस वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। तो आज हम इस वीडियो में बात करेंगे Comfort Fincap शेयर के बारे में। इस शेयर के बारे में ज़बरदस्त आज अपडेट सामने आई है क्योंकि आज कंपनी ने अपने Q3 के जो नंबर्स हैं वो पेश किए हैं। हम इस वीडियो में उन नंबर्स को भी डिस्कस करेंगे। उससे पहले अगर स्टॉक की आज की मैं परफॉर्मेंस की बात करूं तो आप देख सकते हैं आज स्टॉक में लोअर सर्किट मीन्स पाँच परसेंट के आसपास की गिरावट हमें देखने को मिली है। नो डाउट आज तो जैसा आप सभी को पता है कि ब्लड बाथ मार्केट में देखने को मिला है। पूरी मार्केट्स ग्लोबल लगा लो आप या इंडियन का निफ्टी या सेंसेक्स लगा लो, सभी में बहुत भारी गिरावट हमें देखने को मिली है। पिछले पाँच दिन की परफॉर्मेंस की बात करूं तो पिछले पाँच दिन में भी स्टॉक अठारह परसेंट से ज़्यादा क्रैश हुआ है। एक मंथ की बात करूं तो आप देख सकते हैं एक मंथ वालों को भी 46% के लॉस हैं। छः मंथ की बात करूं, छः मंथ में जिन्होंने निवेश किया है वो अभी 68% के प्रॉफिट में है। वहीं एक साल वाले तो दो सौ सत्ताईस परसेंट के रिटर्न्स में बैठे हैं इतनी गिरावट के बाद भी। दोस्तों, जैसा आप सभी को पता है, ये जो स्टॉक है जब ये 80 के लेवल पर गया था उसके बाद से इस स्टॉक में हमें लगातार गिरावट देखने को मिल रही है। तो इस वीडियो में हम पहले रिजल्ट्स मैं आपको बता देता हूं और उसके बाद मैं बताऊंगा कि आपको क्यों इस कंपनी में निवेश करके रहना चाहिए। चलिए दोस्तों, मैं ये ऑफिशियल वेबसाइट से ये रिजल्ट की कॉपी मैंने डाउनलोड की है, मैं आपको दिखा देता हूँ। थोड़ा विजिबिलिटी का इशू हो सकता है तो थोड़ा ध्यान से आपको ये चीज़ें देखनी होंगी। सबसे पहले तो दोस्तों मैं टोटल इनकम की बात करूं तो टोटल इनकम ये जो क्वांटिटीज़ हैं ये लैक्स में हैं। 319 लैक्स की टोटल इनकम कंपनी की इस क्वार्टर में हुई है, जो कि लास्ट क्वार्टर में 300 लैक्स थी। मीन्स आप सीधा सीधा देख सकते हैं इनकम में इजाफा हुआ है कंपनी की इस क्वार्टर में, और लास्ट ईयर में सेम क्वार्टर में दो सौ छियानवे लाख की इनकम थी। मीन्स ईयर ऑन ईयर और क्वार्टर ऑन क्वार्टर इनकम में जंप हमें साफ-साफ दिखाई दे रहा है। आगे दोस्तों बात कर लेते हैं कंपनी के खर्चों की, क्योंकि इंपॉर्टेंट फैक्टर होता है कि आपने कितने एक्सपेंडिचर किए हैं। सभी खर्चों को मिलाकर अगर मैं बात करूं तो आप देख सकते हैं 141 लैक्स के खर्चे कंपनी ने इस क्वार्टर में किए हैं, जो कि लास्ट क्वार्टर में 127.99 थे और लास्ट ईयर सेम क्वार्टर में 106.12 थे। तो कंपनी के जो खर्च हैं वो इस क्वार्टर में हमें बढ़ते हुए दिखाई दे रहे हैं। उसके बाद आ जाता है दोस्तों प्रॉफिट बिफोर टैक्स 178 लाख रुपीस का कंपनी को प्रॉफिट हुआ है, जो कि लास्ट पिछले क्वार्टर में 172 हुआ था। मींस क्वार्टर ऑन क्वार्टर हमें जंप यहाँ दिख रही है। वहीं ईयर ऑन ईयर अभी हमें थोड़ी सी गिरावट यहाँ नजर आ रही है। अब आ जाता है दोस्तों प्योर प्रॉफिट, जो प्रॉफिट सारी एडजस्टमेंट्स टैक्सेस के बाद जो कंपनी को प्रॉफिट हुआ है 133.62 लैक्स का कंपनी को प्रॉफिट हुआ है, जो कि लास्ट क्वार्टर में 129 था। तो आप सीधा कंपैरिजन कर सकते हैं कि कंपनी की ग्रोथ हुई है, कंपनी का प्रॉफिट भी क्वार्टर ऑन क्वार्टर बढ़ा है और कंपनी की जो सेल्स हैं वो भी इस क्वार्टर में अच्छी खासी बढ़ी है। बट थोड़ा सा सोचने का विषय ये है कि कंपनी के जो खर्चे हैं वो इस क्वार्टर में थोड़े ज़्यादा हमारे सामने निकल कर आए हैं। वहीं मैं अगर बात करूं अर्निंग पर शेयर की, तो आप अर्निंग पर शेयर भी देख सकते हैं। इस क्वार्टर में 1.23 का अर्निंग पर शेयर है, जो कि लास्ट क्वार्टर में 1.19 था और लास्ट ईयर में 1.75 था। तो ओवरऑल अगर मैं रिजल्ट्स का कंक्लूजन निकाल के बात करूं तो कंपनी की जो सेल्स हैं वो तो ईयर ऑन ईयर भी ज़्यादा हैं, क्वार्टर ऑन क्वार्टर भी कंपनी की जो टोटल इनकम है वो बढ़ी है, ये काफ़ी अच्छी चीज़ है। बट कंपनी के इस क्वार्टर में खर्च भी बढ़े हैं। बट अगर प्रॉफिट की बात करें और ईपीएस की बात करें तो क्वार्टर ऑन क्वार्टर हमें जंप देखने को मिला है, ईयर ऑन ईयर थोड़ी गिरावट है। वहीं दोस्तों अब मैं आपको ये जो रिजल्ट्स हैं वो यहाँ भी दिखाऊंगा, वहाँ थोड़ा अगर आपको इशू है विजिबिलिटी का तो आप यहाँ भी देख सकते हैं। आप देख सकते हैं दिसंबर 21 क्वार्टर में सेल्स, जैसे मैंने आपको वहाँ बताया, वहाँ लैक्स में थी, यहाँ ये करोड़ में कन्वर्ट है। 3.19 करोड़ की सेल हुई है। आप पीछे देख सकते हैं कि कभी ऐसी किसी भी क्वार्टर में इतनी ज़बरदस्त सेल किसी की कहीं नहीं हुई कंपनी की कभी भी। उसके बाद आप ऑपरेटिंग प्रॉफिट भी देख सकते हैं कितना ज़बरदस्त ऑपरेटिंग प्रॉफिट है। अगर मैं पिछले 3-4 क्वार्टर की बात करूं, नेट प्रॉफिट आप देख सकते हैं 1.34 जो मैंने आपको वहां बताया, लास्ट में 1.29 था, उससे पहले 1.8 था, उससे पहले तो कंपनी लॉस में थी। तो अगर मैं कंक्लूजन निकालूं तो कंपनी ने अच्छे बढ़िया रिजल्ट पेश किए हैं, क्योंकि कंपनी अगर पिछले 4 क्वार्टर्स की बात करें और अगर सेल्स में तो मैं बात करूं, आज तक पिछले 3 से 4 सालों में इतनी सेल कंपनी ने कभी नहीं की है जितनी इस क्वार्टर में की है।
प्रॉफिट अच्छा कमाया है, ईपीएस अच्छा गया है। वहीं अगर मैं शेयर होल्डिंग पैटर्न की बात करूँ तो आप देख सकते हैं कि प्रमोटर्स की 54.63% की हिस्सेदारी है, जो पहले कंपनी में प्रमोटर्स ने माल उठाया था। एफआईज की भी इसमें थोड़ा इंटरेस्ट है, वहीं पब्लिक के इसमें 43.81% की हिस्सेदारी है। तो ओवरऑल अगर मैं कंक्लूजन पर आऊँ, अभी उससे पहले मैं आपको कंपनी की मींस बैलेंस शीट भी दिखा देता हूँ, क्योंकि ये जो कंपनी है Comfort Fincap, इसके बारे में पिछले एक महीने से लगातार दो तीन बार मैंने इस पर वीडियो बनाई भी है। तो उस टाइम टाइम भी मैं आपको बोलता था कि आपको इसके Q3 के जो रिजल्ट्स हैं उसको वेट करना चाहिए, कंपनी अच्छे रिजल्ट पेश कर सकती है। और आज आपके सामने रिजल्ट आए आए हैं। कंपनी ने नो डाउट अच्छे रिजल्ट दिए हैं, आज तक सबसे ज़्यादा सेल इस बार कंपनी ने की है। वहीं अगर मैं बैलेंस शीट की बात करूं तो आप देख सकते हैं बैलेंस शीट में 2017 में सोलह साढ़े सोलह करोड़ के रिजर्व्स थे, देन 19, देन 24, देन 25 और अभी 29.89। कंपनी के जो रिजर्व्स हैं वो हमें लगातार अप ट्रेंड में नज़र आ रहे हैं। तो ये एक बहुत बहुत बढ़िया अपडेट है। लॉन्ग टर्म बोरोइंग आप देख सकते हैं, कंपनी पर एक रुपये का भी कर्ज नहीं है। शॉर्ट टर्म में थोड़ा कर्ज है कंपनी के ऊपर। शॉर्ट टर्म में ये चीज़ें चलती रहती हैं क्योंकि कंपनीज जो है अपने बिजनेस को एक्सपेंड करने में शॉर्ट टर्म में बोरोइंग उठाती रहती हैं। वहीं अगर मैं कंपनी के अदर फैक्टर्स की बात करूं, कैश और कैश इक्विवेलेंट 0.26 है। टोटल करंट एसेट्स आप देख सकते हैं कंपनी के लगातार एसेट्स भी हमें बढ़ते हुए क्रम में दिखाई दे रहे हैं। तो दोस्तों जिस हिसाब से ये कंपनी है और जिस हिसाब से आप लोगों की क्यूरीज थी, मुझे तो इस कंपनी में कोई खराबी नज़र नहीं आई क्योंकि कंपनी ने अच्छे रिजल्ट्स पेश किए हैं। बट दोस्तों एक जो प्रॉब्लम है रिटेल इन्वेस्टर्स के साथ वो मैं क्लियरली आपको बता देता हूँ। आप लोग ये सोचते हो कि अगर आज आपने एक स्टॉक बाय किया तो उसके बाद वो स्टॉक अगले दिन से ही अप ऊपर चलना स्टार्ट हो जाए। दोस्तों ऐसा नहीं होता है और ना ही दुनिया में कोई ऐसा स्टॉक है जो स्टॉक क्रैश ना हुआ हो, जिस स्टॉक में डाउन्स ना आए हों। ये चीज़ें चलती रहती हैं। हमारा मेन फोकस होना चाहिए कंपनी की इनकम ग्रोथ पे, प्रॉफिट एंड लॉस पे, कंपनी में क्या चल रहा है, कोई फ्रॉड तो नहीं है, वो सारी चीज़ों से ये कंपनी दूर है। कंपनी नो नो डाउट अच्छी कंपनी है। जिस हिसाब से ये इतनी छोटी कंपनी है और एनबीएफसी है, आपको पता ही है, उस हिसाब से ये अच्छा परफॉर्म कर रही है। अब आप रिजल्ट्स आ चुके हैं, अब आप देखोगे कि ये जो कंपनी है दोबारा से अपवर्ड मूवमेंट इसमें हमें देखने को मिलेगी। बस दोस्तों आपको एक काम करना है, आपको पेशेंस के साथ इस कंपनी में जो साथी जिन्होंने हाई लेवल पर बाय किया है, मेरे पास भी काफ़ी क्यूरीज आई कि हम इसको लॉस में सेल कर दें, तो मैं आपको बार-बार यही बात बोलना चाहूँगा, आप इस कंपनी को लॉस में मत बेचना।
अब इस कंपनी में कभी भी हमें तेज़ी देखने को मिल सकती है। आपकी रिजल्ट पर क्या राय है आप मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना। वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।